Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ SOP के बारे में। SOP क्या होता है, सेफ्टी से इसका क्या रिलेशन है, और अगर हम SOP मेंटेन करते हैं या SOP पे वर्क करते हैं तो हम किस तरीके से सेफ्टी बेनिफिट्स ले सकते हैं। तो SOP के बारे में मैं आज आपको बताऊंगी। तो SOP जो, SOP जो है वो है Standard Operating Procedure. अभी स्टैंडर्ड ऑपरेशन, operating procedure जो है वो हम कैसे करते हैं, तो इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो देखिए, आप जो भी वर्क प्लेस पे हैं, ठीक है, वहाँ आप वर्क कर रहे हैं। अब आपने कोई हैज़ार्ड देखा, अब आपने हैज़ार्ड तो देखा, जैसे कि हीरा होता है उसमें होता है hazard identification and risk assessment, ठीक है। तो ये तो आपने देख लिया, आपने उसका प्रोसीजर भी फॉलो कर लिया, पर अब मान लीजिए आपको उसकी दूसरी प्रोसेस तैयार करनी है, उस काम को करने के लिए प्रोसीजर दूसरी तैयार करनी है, तो आप क्या करेंगे? मान लीजिए कोई एक, एक इलेक्ट्रिकल मशीन है, ठीक है, अब वो वर्क ठीक से कर रही है, मान लीजिए उसमें आपको ऐसा लग रहा है इस काम को हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं जो ज़्यादा सेफली हो सके, तो आप क्या करोगे, उसके लिए एक SOP तैयार करोगे। कोई भी नया वर्क आपको करवाना है कंपनी में या अपनी industry में, तो उसके लिए अपन को पहले SOP मेंटेन करनी पड़ेगी, ठीक है। अब SOP कैसे मेंटेन होगी, तो ये मैं आपको बताती हूँ। अब SOP बनाने के लिए हमें पहले क्या करना होगा, प्लान करना होगा कि हम कैसी SOP बनाएं, फिर प्लान करके उसे इम्प्लीमेंट करना होगा। मतलब, अ, प्लान करा हमने, फिर उसे बताना भी तो होगा ना लोगों को कि हमने इस तरीके का प्लान बनाया, अपने एम्प्लॉयज़ को इंट्रोड्यूस कराना पड़ेगा, फिर वो जो भी आपने प्लान बनाया उसे करना होगा, है ना। तो इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, अब हम करेंगे PDAC। PDAC क्या होता है, plan do check act. Plan do check act क्या होता है, पहले हम प्लान करेंगे, फिर जो प्लान किया उसे करेंगे और उसके बाद चेक करेंगे कि ठीक से वर्क कर रहा है या नहीं, और उसे क्या करेंगे, उसको हम इम्प्लीमेंट कर देंगे industry में, उस प्लान को, बनाए हुए प्लान को उतार देंगे कि अब ये जो प्लान हमने नया जो प्रोसीजर बनाया है वो हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये होता है PDCA। तो ये देखिए इस तरीके से PDCA एक साइकिल होती है। इसमें क्या होता है, जो भी अपन प्लान कर रहे हैं, मतलब जो भी हम क्रिएट कर रहे हैं एक टीम के साथ, जो भी हमने प्लानिंग बनाई है वो हमारे SOP के अंदर आ जाएगी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, उस जो भी हमने बनाया है उसको क्या करेंगे, उसको करके देखेंगे, जो भी प्लान हमने बनाया उसको हम करके देखेंगे कि ये वर्क कर रहा है या नहीं। उसके बाद क्या करेंगे, उसे चेक करेंगे, मॉनिटर करेंगे, उसे ऑडिट करेंगे रेगुलरली कि जो हमने प्लान बनाए हैं वो ठीक से वर्क कर रहे हैं कि या नहीं, ठीक है। फिर एक्ट में हम क्या करेंगे, इसमें इम्प्रूविंग करते जाएंगे और साथ-साथ और उसे industry में एबल कर देंगे, अपने वर्क प्लेस पे एबल कर देंगे कि हाँ ये जो हमने SOP बनाई है इस पे अब हम वर्क कर सकते हैं, ये वर्केबल है।
तो इस तरीके से पी डी सी ए हम इसमें करते हैं SOP के अंदर जो कि आता है। अब SOP का क्या है, जो वर्क करता है SOP वो करता है standard operability procedure. Standard operating procedure जो है, अगर हम उसको लेके जो भी अपने पी डी सी ए बनाते हैं तो क्या होगा, जो भी हम वर्क कर रहे हैं उसके दौरान एक नई पॉलिसी जैसी हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपनी इंडस्ट्री में, ठीक है। अब ये करते क्यों हैं SOP? अब मान लीजिए स्टैंडर्ड ऑपरेट operating procedure जो है वो हम क्यों करते हैं। अब मान लीजिए कोई भी दिक्कत आ रही है अभी इंडस्ट्री में, आपका वर्क चल रहा है, अब आपको ऐसा लग रहा है, जैसे कि मैंने अभी बताया था, ऐसा लग रहा है आपको कि ये काम जो है वो अभी सेफ्टी से नहीं हो रहा है, इसकी सेफ्टी के लिए मैं और कुछ भी कर सकते हैं। तो उसकी एक रिपोर्ट तैयार करना कि ये ये पॉइंट्स हम डाल के इसमें इस काम को हम दूसरे तरीके से सेफ्टी के साथ कर सकते हैं। क्या हुआ, हमने एनालाइज किया इस तरीके का हैजार्ड है और इससे इतनी रिस्क हो सकती है, तो क्या करा हमने, पहले पी डी सी ए किया, पहले हमने उसके ऊपर प्लान किया, फिर उसे करके देखा, ठीक है, फिर उसे चेक भी किया और उस पर एक्ट किया, ठीक है। तो SOP के अंदर ये पी डी सी ए वर्क करता है, ठीक है। इससे क्या होगा, जो भी हमने प्लानिंग की है अपने वर्क को और सेफली तरीके से करने की, तो क्या होगा, उसको हम एज अ प्लान क्या कर सकते हैं, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप उसको अगर करेंगे तो हम कोई भी SOP बना सकते हैं ना। ऐसा तो नहीं हमने आज ही ये हज़ार देखा और बोल दिया ऐसे काम करना शुरू कर दो, ऐसा नहीं होगा ना। अगर कोई मशीन भी है या कोई भी चीज़ है ख़राब है तो हम क्या करेंगे, पहले उसे थोड़ी देर काम रोकेंगे और उसके बाद वो जो भी चीज़ हो रही है उसे ठीक करेंगे, उसके बाद वर्क करेंगे। तो ऐसे ही SOP का काम है कि जो भी SOP आप बनाते हैं जिस भी काम को लेकर, तो उसके लिए पहले पी डी सी ए करना पड़ता है। जब पी डी सी ए हो जाता है उसी के बाद वो चीज़ जो है वो हम अपनी इंडस्ट्री में अपने वर्क प्लेस पे कर सकते हैं। तो SOP मेंटेन करने के लिए पी डी सी ए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसके कुछ फाइव स्टेप्स हैं जो कि फाइव स्टेप जब हम SOP बना रहे होते हैं तो SOP के टाइम पर हमें ध्यान रखने होते हैं। तो वो फाइव स्टेप क्या हैं वो मैं आपको बताती हूँ। तो ये है फाइव स्टेप किसके लिए, SOP के लिए। SOP टेम्पलेट कैसे बना सकते हैं, देखो क्या करेंगे, सबसे पहले SOP एक क्रिएट करेंगे, ठीक है। हमने SOP क्रिएट की, हमने सो देखा कि इसका टाइप का काम हो रहा है, इसको हम किसी और तरीके से या इस काम के लिए हम कुछ सेफ्टी के लिए कुछ पॉइंट्स हम निकाल सकते हैं और उसको ऑपरेट कर सकते हैं या इम्प्लीमेंट कर सकते हैं उस पर। तो उसके लिए क्या करा हमने, पहले एक SOP टेम्पलेट फाइल तैयार की, फिर उसको क्या किया, उसका फॉर्मेट जो है, जो भी हमने पॉइंट्स ऐड किए हैं उसका एक फॉर्मेट भी तैयार किया कि इस तरीके से हम ऐसे ऐसे वर्क करेंगे। उसके बाद क्या किया, बाकी जो SOP के कॉमन एलिमेंट्स हैं वो सारे लिए, ठीक है। फिर उस SOP को फाइनलाइज किया, ठीक है। ये सारा वही हो रहा है पीडीसीए, जैसे कि प्लान किया, एक्ट किया, है ना, डू किया, चेक किया, तो वही है सेम फाइनलाइज किया उस SOP की स्टाइल को कि ये क्या ये पसंद है सबको, अपने लोगों से चेक करवाया कि मैंने इस तरीके का SOP बनाया है इस वर्क के रिगार्डिंग, तो क्या ये ठीक है। और उसके बाद सबको बताया कि ये न्यू SOP टेम्पलेट आ गई है और अब ये जो काम इस तरीके से हो रहा था अब उसको इस तरीके से किया जाएगा, ठीक है। तो SOP क्या है, जो भी वर्क हम कर रहे हैं उसमें इम्प्लीमेंट लाने के लिए, मतलब और अच्छा करने के लिए बनाई जाती है। और इसमें कुछ सेफ्टी पॉइंट्स भी ऐड करते हैं जिससे कि, कि और जो भी वर्क हम कर रहे हैं वो और सेफली हो सकें। तो अगर हम SOP मेंटेन करते हैं, उसके साथ जो भी उसके पॉइंट्स हैं उनके थ्रू इसे बनाते हैं, तो ये बहुत हेल्पफुल होता है सेफ्टी में। तो ये फाइव पॉइंट्स हैं SOP के। तो SOP आपको पता चला होगा आज कि SOP क्या होता है, उसके अंदर पीडीसीए क्या होता है, ये क्यों मनाया जाता है। पीडीसीए कोई बड़ी चीज़ नहीं है, इसमें सिर्फ पीडीसीए के चार स्टेप रहते हैं, जिससे क्या होता है SOP को एक स्टेप बाय स्टेप काम करने का तरीका पता चलता है। और जो भी हम पॉइंट्स बना रहे हैं SOP के लिए, तो उससे क्या है, ठीक से हम बना सकते हैं कि पहले हमने प्लान किया, फिर उसे किया, फिर चेक किया, फिर एक्ट किया। तो इसलिए क्या है, पीडीसीए इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। SOP बनाने का ये एक पॉइंट रहता है कि इसकी हेल्प से हम SOP बना सकते हैं। सो, ये था आज SOP. Thank you.